नमस्कार, स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में लाए हैं एक और रेसिपी। तो आज हम बनाने वाले हैं मटर पुलाव। तो फ्रेंड्स, आप लोग इस तरह से मटर पुलाव ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए बनाते हैं और देखते हैं कैसे बनता है। तो सबसे पहले हम कुकर को गर्म करेंगे गैस पे और इसके बाद इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। तो जब घी मेल्ट हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। तो फ्रेंड्स, इसमें हमने मसाले में लिया है, देखिए, ये लवंग है और ये दालचीनी है, ये मिर्च है और ये बड़ी इलायची को मैंने तोड़ करके लिया है। अब इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा जब तड़क जाएगा तब इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता और तेज़पत्ता डालने के बाद इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे, नहीं तो मसाले हमारे जल जाएँगे। अब इनको हम थोड़ा तड़कने देंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरा मिर्चा मैंने बारीक काट लिया हुआ है और जो अदरक है उसको हमने स्लाइस कर लिया हुआ है कद्दूकस से। अब इनको हम डाल दिए हैं। अब इनको हम हल्का सा भूनेंगे। जब हमारे मसा जो हरा मिर्चा है अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे काजू। तो काजू को आप लोगों को जितना हो सके डालिए, कम ज़्यादा आप लोग डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है, आप नहीं भी डाल सकते हैं। तो काजू को थोड़ा हम हल्का सा ब्राउन फ्राई कर लेंगे। ऐसे पुलाव में काजू बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है तो इसको डालना ही चाहिए, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। इसके बाद देखिए हमने मटर डाल दिया है। तो मटर को हमने अच्छे से धुल करके इसमें डाल दिया है। तो मटर हमने चावल का दुगना लिया हुआ है। जैसे हमने एक, एक कटोरी चावल लिया है तो इसमें हम दो कटोरी मटर डाले हैं। मतलब यही है कि चावल का दुगना हमने मटर डाला है। अब इसके बाद देखिए हमने चावल को धुल करके बीस मिनट पहले ही रख दिया था, धुल के भिगो करके हमने रखा हुआ था। इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ। अब इनको हम अच्छे से मिला देंगे। अब इनको हम एक मिनट थोड़ा सा ऐसे ही भूनेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। तो थोड़ा हम इसको भून लेंगे।
मटर और जो चावल है, उनको अच्छे थोड़ा सा भूनना है दो मिनट। तो देखिए हमने थोड़ा भून लिया है, अब इसके बाद डाल देंगे पानी। तो पानी हम डेढ़ गिलास पानी इसमें डाल रहे हैं। जैसे एक कटोरी चावल था और दो कटोरी मटर और डेढ़ गिलास पानी डालेंगे, यानी डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे इसमें। इस मेज़रमेंट से बनेगा तो बहुत ही अच्छा बनेगा, खिला खिला हुआ चावल बनेगा इसमें। अब इनको हम अच्छे से मिला देंगे पानी के साथ। अब देखिए अच्छे से मिल गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला हमने एक छोटा चम्मच डाला है और साथ में ही डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इनको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इनको हम मिलाने के बाद इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो देखिए हमने नींबू का रस रखा हुआ है, इसको हम इसमें डाल देंगे। एक नींबू का रस है ये पूरा, तो इनको हम मिला देंगे। इससे जो पुलाव का स्वाद है बहुत ही अच्छा हो जाएगा। बस इनको हम चला करके अब बंद कर देंगे। तो कुकर को हमने अब बंद कर दिया है। अब इसमें एक सीटी लगाएँगे। देखिए एक सीटी हमारा हो चुका है। अब इसको गैस को तुरंत ही बंद कर देंगे। अब बंद करने के बाद इसको जब इसका प्रेशर निकल जाएगा तभी खोलेंगे। तो देखिए प्रेशर निकल चुका है। अब हम इसको खोल के देख ले रहे हैं। तो देखिए ये कोई भी कलछी पलटा ले लीजिए, उसका जो उल्टा साइड है साइड से चलाइए। तो ये जो चावल है अभी बहुत गर्म है, तो इसीलिए इस तरह से चलाएँगे। अब इसको हम चला करके दो मिनट थोड़ा सा हल्का सा ढक करके छोड़ देंगे कि थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब इसको हम निकालेंगे। तो देखिए हमने दो मिनट के बाद फिर इसको हम निकालेंगे किसी भी बाउल में। तो देखिए हमने एक बर्तन में इसको निकाल लेंगे। तो मैंने एक बर्तन में इसको निकाल लिया हुआ है। अब इसके ऊपर से गार्निश के लिए इसके ऊपर धनिया की पत्ती डाल देंगे। तो देखिए हमारी मटर पुलाव रेसिपी तैयार है। Thank you.